योगी आदतनास से कोई ब्रामन नराज नहीं है, कोई नराजगी नहीं है, यह सिर्फ अफवा है जो राश्चित में करती हैं, उसको सोचने की जरूरत नहीं होती और पूरी भामत के साथ मोधी जी और योगी जी की सरकार बने जारी है, आपको अगरिम शुपकामना है वोटिंग हो रही है, कुछ लोग हमारे पीछे हैं जो वोट डाल कर भी आए, कुछ लोग हैं जो वोट डालने जारे है पीछे आप देखिए परुश्राम भगवान की मूर्ती लगी हुई है और इस विधान सबाद शेतर की खासियत है कि यहाँ पर ब्रहमर वोट बैंक है, वही रिसाइट करता है कि भाई किसको सक्ता में लाना है पिछली बार के अगर हम बात करें तो सुनील कुमार शर्मा ने अमरपाल शर्मा को डेढ़ लाख वोटों से हराया था तो यह जो आकड़ा है यह कहां से निकल कर आया क्योंकि यहां की जो अगर हम बात करें जातिगत जो राजनीती है उसमें ब्रहमर वोट बैंक बहुत मायने रखता है, बहुत महत्यपूर है यहां के लिए जादात तर ब्रहमर हैं जो यहां पर आके वोट要 रहे हैं यहां जा रहे है, उनसे हम बात करेंगे कि माहोल यहां पर क्या है सबसे पहले आप से बात करेंगे, यहां का माहूल क्या है? आपने किन मुद्दो पर जाकर वोट किया है, और किस पार्टी को किया है, हम जानना चाहेंगे क्योंकि यह last है. अब यहीं से मावल बनेगा तो पूर्वान चल तक जाएगा शुरुवात यहां से हुई है बताइए पस्चिन से जो आंधी उठी है ना योगी जी की वो पूर्वान चल तक जाएगी और हमें अपराद मुक्त विकास युक्त सड़क युक्त बिजली युक्त हमें अधिक से अधिक मत्तादन करना हमारा संकल्प है आप जाग्रूक हैं लोगों को भी जाग्रूक कर रहे हैं फोन के माध्यम से और घर-गर हम अलग जगा रहे हैं पिछले चार दिन से-पांच दिन से क्या आपको वोट डालने जाना है पहले मत्तादन फिर जलपान यही हमा का बज़ा यह है कि उन्होंने बहुत विकास किया है पूरे प्रदेश में योगी आदितनाज की निर्टुत में बहुत ही विकास हुआ है और हमारे माननिये जो यहां के पारसद है निरेस भाटी जी दिल खोल के विकास कर रहे हैं घर घर जाते हैं सुबह साम जाते हैं अब किसे वर्गे मैं क्या कह सकता हूं जो विकास करेगा उसी को भूट जाएगा यह ब्राहमन की बात नहीं है पूरा वर्ग उनको भूट कर रहा है और बहुत भरी मात्रा से वह जीत रहे हैं इसमें कोई संधे नहीं और आगे भी जीतेंगे तो यह कहा जा रहा था कि योगी जो वकास करेगा उसको भूर्ट देंगे और हमारे जो छहत्रीय लोग है सुनिल सर्मा जी नरेस भाटी जी दिन राद काम कर रहे हैं यहाँ पे तो जो दिन राद काम करेगा पब्लिक के लिए सोचेगा उसी को भूर्ट दिया जाएगा मैं आपको पहले भी बोला कि डेर लाग भोट से पिछली वार 2017 में जीते थे सुनिल सर्मा जी इस वार दो लाग से उपर भोट से जीतेंगे ब्रहमन का ही नहीं संपुर्ण बर्क का समर्था नहीं उनको और मोधी जी का नाम है मोधी पुरे देश को विकास कर रहे हैं योगी जी और मोधी जी मिलके डबल इसलिए भाजब पाही जीतेगी इसमें कोई संदेने आप क्या बोल रही ती मेरा भी यही है जो उत्तर प्रदेश में जितना विकास हो रहा है और जितना सबसे पहले महलाओं के लिए इतनी सुरक्षा के लिए उन्होंने कदम कदम पे हम दिन राज क्या कहीं पर चाह सकते हैं तो इसके लिए हमें योगी जी चारों तरफ चा जाएंगे और पूरे देश में नहीं पूरे विरेशों में उनका राज ऐसा चलेगा तो जागरूप करने की हमारी इच्छा है बहुत सालों से चलता है अपना विकास अपना विकास अपना विकास और मोदी और योगी उसके लिए साथ था योगी जी ने महलाओं के लिए बेटियों के लिए बहुत काम किया है तो हमारा बोर्ट तो उन्हीं को ही जाएगा मिशन शक्ति उन्होंने अभियान चला है बोर्ट मैंने डाल दिया है आपने भी डाल दिया है महिलाओं के लिए किया है आप यूपी को देख लो कितना चेंज करती है मुसल्मानों से थोड़ा सा यहाँ पर में एक सवाल पूछू है आपने जीन्स पहन रखा है और कुछ दिन पहले कॉंग्रेस ने कहा था कि जीन्स पहनते महिलाएं वो मोधी को पसंद नहीं करते हैं कि जीन्स पहनने वाली महिलाएं वो योगी मोधी को सपोर्ट करती है योगी को बोट डालके आए आपकी बार भी योगी सरकार विकास के मुद्धे पर विकास के मुद्धे पर बोट दिया है लोग जाद से आदम मतदान करें तो हमने जाग रुकता का गीत भी है हमारा आओ मिलकर लोग तंत्र का पर्व मनाएं बोट डालकर हम अपना दा इतनी भाएं आओ साथी सब आओ साथी यह मत सोचो एक बोट से कुछ नहीं होगा तुम्हारे बोट से ही भविश का निर्डे होगा अच्छे लोगों की अच्छी सरकार बनाएं हमारे पास समय कम है तो आप भी आ जाईए तो हम आपका जो गीत है बहुत खूबसूरत था और लोग जो है इससे जागरूग भी होगे हम दिखाएंगे शुरूआत तो यहीं से हुई है और अभी बहुत सारे चरण है जो साथो चरण के चुनाओं अभी बाके ही है अभी यहां से शुरूआत हो रही है तो यह जो आपका जो गीत है वो लोगों को जागरूग करेगा आप बताईए आप किसको वोट करके आई है मैं भारते जंता फायटी को वोट करके आई हूँ, जो राश्चित में करती हैं, उसको सोचने की जरूरत नहीं होती, और पूरी भाहमत के साथ मोधी जी और योगी जी की सरकार बने जारी है, आपको अगरेम शुपकामना है आपको क्या नाम है? हंसा आमोला आपने भी भगवा पेहन रखा है, अजय यहां पर चाचा जी थे, आईए आईए, आईए, सबसे पूचेंगे, इधर से आईए, आप से बात करेंगे, अभी चाचा जी ने कहा कि सिर्फ ब्रहमर ही वोट नहीं देते हैं, यहां पर बाकी जातिया भी देते हैं, लेकिन हम इस तो यहां पर कंडिडेट जो उतारे जा रहें वो ब्रहमन उतारे जा रहें क्यों उतारे जा रहें यह एक जाती समीकरण चलता है मेरा नाम अशोक कुमार शर्मा है कोई ब्रहमन नाराज नहीं है यह सारे हिंदूओं का काम है पस्चिमी उत्तर प्रदेश से आगाज हुआ है अंजाम सब को पता है और यहां से जो आदी चली है देश हितकी और रास्थ हितकी वो आदी पूरे प्रदेश में जाएगी यहां का संदेश सब जगे जाएगा सभी समाज ने बोट दिया है चाए वो भाजपा का है या नहीं है चाए वो सामानी नागरिक है क्योंकि रास् सबसे जादे महिलाओं का था परश्चिमी उत्तरपदेश में आपने सुना होगा परदेश पूरा का पूरा अपराद मुक्त है और पूरा प्रदेश अपराद मुक्त है इसलिए हम सब लोग बाबाजी को बोट दे रहे हैं तो शर्मा जी ने तो अपना मन बना लिया है कि कौन से वाले शर्मा जी को जिताना है दूसरी तरफ है सपा वाले शर्मा जी धर बीजेपी वाले हैं तो बीजेपी वाले शर्मा जी को आप जिता रहे हैं बिलकुल शर्मा जी बाबाजी को जिता रहे हैं अच्छा आप क्या बोलें मैं मुझे यह बोलना है कि इस बाद य वोट देना है जो हमारे लिए काम कर रहे हैं और फाम लास फाइव यह सम्देखने काम हो रहे हैं बहुत अच्छा हो रहे हैं चाहे वो सपा हो चाहे बीजेपी हो हम उसी को वोट देंगे जो हमारे लिए काम कर रहे हैं आप नौजवान है आपने किसको वोट किया ने वो मेर आप मुझे यह बता दीजी कि अखलेश को मुझे वोट क्यों करना है बाबा मैंने पूछा है इसके लिए मुझे वोट करना चाहिए यह अगर मैं इच्जत वहीं होती है उसको वोट करना चाहिए बुट करना चाहिए अपनी आत्मी के लिए वोट करना चाहिए अगर मुज़े योग unintended इस राइन होजाने हुसर कि वहाद हैं ये यह हuti है ये हमारे अगर आप आप आहिए कश्मीरी पंडे तुम है और मैं आपको जैसे पहले भी बता रहा था ऐसा कुछ निये यंग पॉपलेशन उसी के लिए वोट कर रही है जो उनके लिए काम कर रहा है और काम होता वह देख रहे हैं आप आज एक माइक और एक कैमरे के साथ काम कर रहे हैं कॉम्णीकेशन कितना ड्यलप होगा है सबके हाथ में मॉवाइल है सब नेट से कनेक्टेट है चाहे वो गाह हो चाहे वो शहर हो सबको पता है आजकल कुछ छुपा हो नहीं है कुछ फाइलों में नहीं रहा सब कुछ नेट पर अवेलेबल है तो यंग पॉपलेशन दो उसी क मेरा नाम युक्ती है और मैं आज की यूथ हूँ मुझे ऐसा लगता है कि महिला आज आट वजे भी अपने गर से निकले तो वह सुरक्षित है मैं अपने गर के बाहर निकल सकती हूँ जो यह पहले नहीं होता था जिसकी पहले इस अरकार थी तो मैंने अपना वोट में सब के सामने कहती हूं कि हां मैंने भाजपा कोई दिया है क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वह बिल्कुल सही काम कर रही है और मेरा विश्वास है कि वह आने वाले सालों में भी अच्छा काम करेगी अच्छा आपने वाले सालों में भी अच्छा काम करेगी अच्छा आपने व लोग इतने जागरा तो चुके के राश्ट के बारे में सोसे और आज के लिए सबर्पीत होते हैं पार्टी को भी छोड़कर उनकामों के लिए सबर्पीत होती है जिसे देश की तिरंगे की आनबान और शान बढ़ती है जी सर बताएं किसको बोट डाल के आएं देश हीत और राश्ट हीत में और विकास जो कर रहे हैं उन्हीं को बोट डाल के आएं अच्छा डाल दिया आप बिल्कुल बोट डाल दिया है आप बताएं मेरा नाम मनोज कुमार जा है अच्छा मनोज कुमार जा तो यह वैसी के पा के बीच में यहां पर तकर नहीं है कोई तकर नहीं है कोई टकर नहीं है कोई पार्टी नहीं होती और जो राष्ट में काम करते हैं यह जन जन जानता है आज 18 साल से बड़ा जो भी बच्च ए वो जानते है उसको आप पाठियों के साद जोढ़ सकते हैं तो सकते हैं आपकी बात मेरी बात नहीं सुनता है उनकी बात सुनता जो देखी लेंगे कारण ये भी रहा अच्छा ये स्टेटमेंट के बाद आपका दिमाग बदल गया दिमाग तो देखो बदलावाई था पहले क्योंकि काम यहां बहुत अच्छे हुए योगी के टैम पे जो जो कानून विवस्ता है जो इससे पहले मैं आपर तकड़ीवन जो ह है 16 साल से रह रहा हूं जितना कानून विवस्ता इसके टैम पर हमने देखी इससे पहले कभी नहीं देखी कानून विवस्ता बहुत अच्छी चल रही है इसकी वज़े से मैंने बोट डाली और दूसरे हमारी बेटिया जो सुरक्षित है प्ले हमारी बेटिया सुरक्षित नहीं रहती थी हमें बेटियों का बहुत प्रिकर है आप बताया वोट डाल के आया हूं यह तो इस बारे में तो नहीं लेकिन मैं देश के बारे में कुछ कहना चाहूंगा देश की आज जो छबी है इंटरनेशनल पे नेशनल लेविल पे वह एक अलग हमारे जो पहले प्र अक्तिष्ठा नहीं बन पाई लेकिन आज हमारी इंटरनेशनल लेविल पे जो बड़े बड़े दिग्गस जो अपने को मानते हैं चाहां वो यूएस से हैं चाहां रसिया है चाहां इंग्लेंड है मतलब जितने भी नाटो कंट्रीज हैं आज कोई देश बिना भारत की सला कोई काम नहीं करता है और भारत की सला लेता है तो यह क्यों हुआ यह यह इसलिए हुआ है कि हमारे आदर्णिये पूजनी जो मोदी जी अतनी साप चबी के हैं कि उन्होंने हमारा संसार में जो क्या नाम है हमारे देश का नाम एक उपर की सूची मिला दिया नमबर एक में मैं सभी को यह सला दूंगा कि बोट उसको दें जहां पर दोनों की ट्यूनिंग हो सके देखिए घर में भी अगर एकता नहीं होती है तो वहां पर फिर जो पिख्राब पैदा हो जाते हैं अब हम यह मान के चलते हैं अगर सेंट्रल में बीजे पीवी है और स्टेट में हम दूसरी कार्मेंट को लाते हैं तो दोनों का कोडिनेशन कभी होने पाएगा और ना ही उससे पर डवलापमेंट होगा डबल इंजन की सरकार में डवलापमेंट की गती बहुत ज्यादा होती है और इसलिए जो क्या नामे में यह सजेस्ट करूंगा लोगों को इस बारे म हमारे बारे में सोच रहे हैं यह मूर्ती तो ब्रामट समाज ने लगवाई है यह किसी पार्टी ने नहीं लगवाई है जब सपा ने लगवाई अखले श्यादों ने जो लगाई जो कि अब लगाई है उन्होंने लखनव के साइड में यह एक चुनावी चीज है जिसका ब हिंदू है और जागरूख हिंदू होने के नाते वो सबसे पहले पूरे समाज का हित देखता है ब्रामट का अपना कोई हित नहीं है और इस हित को देखते हुए जो भी देश हित में है वहीं बोट जा रहा है और सारे लोग जागरूख है मैं बोल रहता मेडम हमारे यहां पर पहले जो हमारी बेहन बेटियां वो रोड पे चलती थी उनके चैन इसनेचिंग बहुत होती थी हाथों से पर्षीन करे जाते थे गुंडा गर्दी इतनी होती थी कि जिसका कोई हिसाब नहीं है ठीक है आज क्या है पांस साल में हमने य कोई भी इस इस इलाके में मेरे ख्याल से चैन इसनेचिंग नहीं हुई है ठीक है अब जो मैं उन लोगों कहना चाहता हूँ जो दुबारा सोचते हैं कि हम समाजवादी पार्टी में जाएं यह करें तो दुबारा भी यही हाल हो जाएगा इसलिए भाजपा को ही बोट दे ठीक है योगी जी को जिता है और जो ऐसे काम करेंगे योगी जी ने बुल्डर जट चलवाने का काम किया है ठीक है संपत्ति उनकी कुर्की है और गरीब लोगों को उसकी राहत दिया है कि उनकी संपत्ति पर गरीब लोगों के ही मकान बनेंगे उनको देजाएं तो यहाँ लेकिन आपने देखा कि जो जन्ता आयूई थी, कुछ लोग ते जो वोट डाल निकल रहे थे, तो यहां पर लोग हैं, वो गए हैं, कुछ लोग जो डाल कर निकल रहे थे, वो घर गए और जिन्हें वोट डालना था, वो लोग अंदर गए वोट डालने। लेकिन आपने देखा कि किन-किन मुद्दों पर यहां पर वोट पड़े एक तो विगास का मुद्दा है वो सबसे एहन रखा जा रहा है कि भाई हमें तो विगास के मुद्दे पर ही वोट करना है और ज्यादा तर लोग यह मान रहे हैं कि जो 70 सालों में नहीं हुआ है वो मो बहुत जादा प्रभाव डालते हैं जैसे कि आपने देखा होगा कि जो पॉलिटिकल पार्टियां वो चुनाओं से पहले बयान बाजी शुरू कर देती हैं एक दादा जी मिले उन्होंने बताए कि वैसी ने बयान दिया था कि मोदी तो पहारों में चले जाएंगे और योग होती है गाजयबाद मुएड़ा से इधर से ही शुरुवात होती है और यहीं का जो जनता का मूड था वो हमने आपको दिखाया आगे जिन भी चर्णों में चुना हो रहे हैं हम आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से जनता का मूड बदल रहा है और किन-किन मुद्दों को लेकर वोट किया जा रहा है इसी के साथ आप सभी का धन्यवाद